हेलो दोस्तों, Hero Indian Super League season 9 में अब तक east Bengal fc ने दो मैचेस खेल लिया है और दो मैचेस खेलने के बाद east Bengal fc ने अब तक एक भी मैच जीत हासिल नहीं किया है। तो दोस्तों, एफसी गोवा के खिलाफ east Bengal fc का सेकेंड हाफ में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन था। ऐसा लग रहा था कि east Bengal fc ये सीज़न का पहला एक पॉइंट ले लेगी, लेकिन दोस्तों अंत के समय में east Bengal fc एक गोल कंसीड करती है, जिसकी वजह से लगातार दो हार का सामना करना पड़ता है east Bengal fc को। और अब तीसरा मैच East Bengal fc खेलने वाली है 20 अक्टूबर को home team northeast united FC के खिलाफ। लेकिन दोस्तों, कोच स्टीफन कॉन्स्टेंटाइन के लिए एक बहुत बड़ा सरदर्द आ चुका है, क्योंकि सेकेंड हाफ में एफसी गोवा के खिलाफ एलेक्स लिमा जो मिडफील्ड को चलाते हैं East Bengal fc को, वो इंजर्ड हो चुके हैं। तो दोस्तों, एफसी गोवा के खिलाफ इंजरी हुआ था एलेक्स लिमा को और वो इंजरी काफ़ी ज़्यादा बड़ा है और खबर है कि northeast united FC के मैच में एलेक्स लिमा अवेलेबल नहीं रहेंगे East Bengal fc के लिए। तो दोस्तों, इसीलिए हम इस मैच में इलियांद्रो को स्टार्ट करते हुए देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये East Bengal fc के लिए बहुत बड़ा बुरा खबर है कि East Bengal fc को अब तक जीत हासिल नहीं हुआ है दोनों मैचेस में और वहीं उनके important player Alex Lima injured हो चुके हैं और ऊपर से northeast united FC के होम ग्राउंड में ये मैच होगा। तो दोस्तों, coach Stephen Constantine Alex Lima के इंजरी को लेकर काफ़ी ज़्यादा चिंतित है, लेकिन दोस्तों खबर है कि डर्बी मैच से पहले एलेक्स लिमा फिट हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों, कोलकाता डर्बी मैच से पहले northeast united FC के खिलाफ east Bengal fc को खेलना होगा और यहाँ देखना है कि east Bengal fc के कोच स्टीफन कॉन्स्टेंटाइन इसका क्या सोल्यूशन निकालते हैं। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल ये वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा और अच्छा लगा है तो लाइक करो, शेयर करो। अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। तो चलिए दोस्तों, अब हम मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में।